हेलो फ्रेंड, आपका स्वागत है मेरे चैनल एजुकेशन अड्डा नॉलेज के नेक्स्ट पार्ट में। अब 31 मई 2023-24 के अनुसार बीते वित्त वर्ष में राजकोषीय जो घाटा रहा है, आज का जो टॉपिक है वो जीडीपी का है। जीडीपी ऊपर नया टॉपिक आया है। हम यहाँ पे राजकोषीय घाटे के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। पिछले जो वित्त वर्ष है उसके अनुसार राजकोषीय घाटा जीडीपी के 6.4% पर रहा है। इसको थोड़ा सा हम समझेंगे किस तरीके से। जीडीपी का जो सकल घरेलू उत्पाद है, यानी कि जो हम प्रोडक्शन कर रहे हैं, प्रोडक्शन के अनुसार हमारा जो घाटा कम होना चाहिए। इससे मैंने आपको अभी लास्ट टाइम जीडीपी टॉपिक बताया था कि अगर प्रोडक्शन होगा तो जीडीपी इफेक्ट पड़ेगा। ये दूसरे एक दूसरे के संपूरक हैं। कैसे कि अगर प्रोडक्शन होता है तो ग्रोथ रेट कैसे बढ़ेगा, कि क्योंकि ये मार्केट में डिमांड होती है इस चीज़ की, और अगर डिमांड होगी तो वो चीज़ वहाँ पे क्या होगी, वो इम्प्रूवमेंट करेगी, यानी कि जीडीपी हमारी इम्प्रूव होगी। डिमांड डिमांड के अनुसार ही तो हमारा प्रोडक्शन बढ़ता है। अगर डिमांड नहीं है तो जो है प्रोडक्शन का कोई फ़ायदा नहीं है, कोई वैल्यू नहीं है। डिमांड के अनुसार जीडीपी बढ़ती है। अब आप एक बात इसको समझिएगा एक सिंपल तरीके से कि अगर आपको आपको अपने घर में पाँच या दस, चलो एवरेज मानते हैं दस बिस्कुट की monthly on an average requirement है, ठीक है, तो आप अपने घर में दस बिस्कुट लेकर आएंगे। अगर आपके यहाँ पर गेस्ट आ जाते हैं या आप बिस्कुट की खपत ज़्यादा करने लग जाते हो तो दस की बजाय पंद्रह बिस्कुट लेना शुरू कर दोगे या बीस बिस्कुट लेना शुरू कर दोगे। दैट मीन्स आप अगर डिमांड आपकी होगी तभी तो यहाँ पे प्रोडक्शन बढ़ेगा। इस प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए डिमांड होना ज़रूरी है, और यही डिमांड के अनुसार क्या है, जीडीपी यहाँ पे जो है हमारी पिछले पिछले जो वित्तीय वर्ष में जो राजकोषीय घाटा है वो हमारा छः दशमलव चार फीसदी पर रहा है। अब गवर्नमेंट द्वारा सीजीए यानी कि लेखा महानियंत्रक के अनुसार 2022-23 में राजकोषीय घाटा एक लाख तिहत्तर हजार जो है आपका सत्रह तैंतीस एक सौ तैंतीस एक सौ इकतीस करोड़, यानी कि एक लाख सत्रह लाख सॉरी सत्रह लाख तैंतीस हजार एक सौ इकतीस करोड़ रुपए अस्थायी तौर पर रहा है। बजट से संशोधित अनुमान से कुछ कम रहा है, यानी कि ये चीज़ें पहले ही ये बजट में जो हमारा 2022-23 का जो बजट आया था उसमें ये घोषित कर चुके थे कि हमारा इतना जो है घाटा होने की हमें उम्मीद है। राजकोषीय घाटा लगभग लगभग इसके ये ऑन एन एवरेज इसके आसपास ही रहा है। इस घाटे से उबरने के लिए सरकार कुछ कर्ज लेती है। अब बात समझिएगा, ये राजकोषीय घाटा है, अब, अब ये घाटा होता कैसे है इसको समझिएगा कि आप लोन दे रहे हो, ठीक है ना, लोन दे रहे हो और loan ke एवज में वहाँ पे डिफ़ॉल्ट हो रहा है। डिफ़ॉल्टर, डिफ़ॉल्टर क्या कर रहे हैं, लोन को दे ही नहीं पा रहे हैं या भाग जाते हैं विजय माल्या की तरह, ठीक है, नीरव चौकसी की तरह, ललित मोदी की तरह। जो ये जितने डिफ़ॉल्टर हैं ये लोन तो ले लेते हैं, पैसा हजम करके भाग जाते हैं। इसी तरीके से क्या होता है, या कुछ कंपनियां हैं घाटे में चल रही हैं, अगर वो घाटे में चल रही हैं, अगर उन्होंने एक लाख रुपए, एक सिंपल सा एक एग्जांपल देता हूँ, एक लाख रुपए का उन्होंने कर्ज लिया, ठीक है, कर्ज लेने के बाद उन्होंने क्या किया कि उनसे कहा गया था कि भाई आप दस प्रतिशत के हिसाब से आप यहाँ पे हमें बारह परसेंट या दस परसेंट के हिसाब से आपको हमें लोन वापस करना है। अगर दस परसेंट के हिसाब से मतलब एक लाख दस हज़ार रुपये इनको लगभग लगभग ये वापस करना था। बट क्या है कि और जब ये वापस कब करेंगे, अगर इन्होंने दस हज़ार रुपये महीने की इनकी पहले कमाई थी और वो उन्होंने सोचा कि भाई अगर हम एक लाख रुपये दस लाख रुपये कोई कमाई थी हमारी और उसमें उन्होंने अपनी ग्रोथ कर ली, बीस परसेंट की ग्रोथ कर ली, तो आराम से ये लोन यहाँ पे चुका सकते हैं, ये चुका सकते हैं। बट क्या है कि ये यहाँ पे बीस परसेंट, यहाँ पे बीस गुना कम, मतलब बीस परसेंट ग्रोथ ना करने के बजाय ये क्या हो रहा है, यहाँ पे बीस परसेंट का घाटा होने दिखा रहे हैं। अब ये घाटा दिखाएंगे तो कर्ज कहाँ से देंगे, कर्ज नहीं देंगे तो यानी कि इस तरीके से क्या है कि कर्जा बढ़ता जा रहा है। इसको थोड़ा समझना है ना। अब मैंने अभी लाइन बताई थी, इस घाटे से उबरने के लिए सरकार कुछ कर्ज लेती है। सीजीए के अनुसार सरकार कुछ राजस्व प्राप्त करती है। 2022-23 में जो ये राजस्व रहा ये कितना रहा, इसे बोलते हैं रेवेन्यू, पब्लिक से लेना, समझ रहे हो ना, हाँ, इनकम टैक्स। अब या और बहुत सारे रिसोर्सेस हैं, कैसे लिया जाए, घाटे को भरने के लिए कंपनियां बेच दी जाएं, घाटे से उबरना है। चौंतीस कंपनियां बेच दी ना सरकार ने भी, क्यों बेचती? ये जो घाटा है ना, राजकोषीय घाटा, जीडीपी, बात समझ रहे हो ना, हाँ, इन चीज़ों से उभरने के लिए भाई अगर तुम डिफ़ॉल्टरों को लोन दोगे, अगर आप डिफ़ॉल्टरों को लोन दोगे, बड़ी बड़ी कंपनियों को लोन दोगे, उनकी हैसियत तो थी एक लाख करोड़ की, आपने उनको एक लाख करोड़ पे बीस लाख करोड़ का कर्ज दे दिया, वो कहाँ से कर्ज लौटाएंगे भाई, वो तो ऑलरेडी पहले से कर्ज में थे। अब बीस लाख करोड़ का उनके ऊपर अगर उस पर आप परसेंटेज जोड़ें, मंथली दस परसेंट भी जोड़ेंगे तो कितना बैठेगा भाई, दो लाख करोड़ रुपया। अब दो लाख करोड़ तो उन्होंने देने ही देने हैं, अब बीस लाख करोड़ उनसे भी वो भी देने हैं हमें, और खुद की वैल्यू एक रुपये की है, आपने सौ रुपये का उन्हें कर्ज दे दिया। यही तो हो रहा है हमारे देश के अंदर। अभी राजकोषीय घाटे को पूरा करने के लिए गवर्नमेंट क्या कर रही है, नए नए कर लगा रखी हैं, C G S T, G S T, I G S T, ठीक है, वैट, पैट, इनकम टैक्स, ये क्या है, ये सब के सब न्यू रेवेन्यू जनरेट करने का प्लान है। आपसे लो, अमीरों को दो, गरीबों से छीनो, अमीरों को दो, अमीर भाग जाएं, बस यही तो हो रहा है। अब इसमें क्या रहा है कि न्यू रेवेन्यू जनरेट करने के प्लान में लगभग 101% जो है इन्होंने रेवेन्यू जनरेट करा। अब वो कैसे कैसे है, बीस दशमलव सत्तानवे लाख करोड़ रुपया कर राजस्व, किसके थ्रू, कर राजस्व के थ्रू। दो दशमलव सबसे ज़्यादा क्या है ये आपका बीस दशमलव सत्तानवे लाख करोड़ कर के तौर पे आपसे लिया गया है, इनकम टैक्स के तौर पे, किसी मानेगा। अब दूसरा होता है दो दशमलव, ये जो एक सौ एक परसेंट रहा है ना उसका आपको आंकड़ा दे रहा हूं मैं, दो दशमलव आठ छः प्रतिशत लाख यानी कि दो दशमलव आठ छः लाख करोड़ रुपया गैर कर राजस्व से मिला है। ठीक, नेक्स्ट है इसमें ये हो गया एक, ये हो गया दो, तीसरा है बहत्तर हजार एक सौ सतासी करोड़ रुपया आपका गैर कर गैर ऋण पूंजी है, जो है जो ऋण नहीं दिया गया, loan के बिना की पूंजी है ये, है ना। फिर अब इसमें देखिए कि क्या है, गवर्नमेंट ने स्टेट को, यानी कि ये इतना सारा कर्जा जो सॉरी इतना सारा जो कर है गवर्नमेंट ने जो सारी स्टेट्स हैं उनसे लिया कि भैया जीएसटी का भी दो, सीजीएसटी का भी दो, VAT, PAT, income tax, IGST और पता नहीं कितने सारे हैं। जैसे आपका बोलते हैं कि भाई ज़मीन आपने खरीदी बेची तो उसका भी टैक्स मिलता है आपको, पेट्रोल डीजल का मिलता है स्टेट से आपको मिलता है, जो आपके ऊपर जो कोई आप दवाइयाँ लेने जा रहे हो तो उस पर भी टैक्स लगता है, आप अगर कोई खाने पीने की वस्तु ले रहे हो तो उस पर भी टैक्स लगता है। आप समझ रहे हो ना मेरी बात को? हाँ, वही चीज़, ये वही टैक्स है जो गवर्नमेंट स्टेट्स के द्वारा अपने आप अपने पास अर्जित करती है और वापस कितना दे रही है, गवर्नमेंट ने स्टेट को ट्रांसफर किए नौ दशमलव अड़तालीस लाख करोड़ रुपए। बात समझो, इतना सारा स्टेट से लिया है ना। इसमें बहुत से स्टेट ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा इनकम टैक्स प्रोवाइड कराते हैं, चाहे वो खाद्यान्न के रूप में कराएं, ठीक है, पेट्रोल डीजल के रूप में कराएं, आपको मेडिक्स मेडिसिन से संबंधित हो, आपका खाद्य प्रोडक्ट हो, आपके दैनिक जीवन में उपयोग में होने वाली वस्तुओं पर टैक्स हो, आपका बिजली, जल, थल, जो भी आपको जिस चीज़ का आप या वहन करते हो, नगर निगम हो, आप हर चीज़ में आपसे टैक्स लिया जाता है, पानी का टैक्स लिया जाता है, सीवर तक का भी टैक्स लिया जाता है आपको। यानी कि आप अपने ही देश में किराएदार के तौर पर हो, ठीक है। मकान मालिक तो ये है ना, कौन? सरकार। सरकार मकान मालिक है और आप उनके यहाँ पर किराएदार हो। यानी कि एक पुराने ज़माने में जो व्यवस्था थी कि राजा और राज्य, यानी कि राजा पूरे राज्य पे अपना शासन चलाता था, यानी कि आज चला रही कौन है? सरकार, ठीक है। और वहाँ पे जो जनता थी वो कर के रूप में कुछ अनुदान अपनी तरफ से देती थी, यानी कि यहाँ पे हम दे रहे हैं टैक्स। सरकार, फंडा वही है पुराने ज़माने वाला, सरकार यानी कि राजा और जनता यानी कि टैक्स, वो उनसे लिया जा रहा है। कर, उसे हिंदी में बोला था पहले कर बोला जाता था, आज हम टैक्स बोल रहे हैं। अब यहाँ पे मैंने भी बताया कि इतने लाख करोड़ रुपया गवर्नमेंट ट्रांसफ़र किया है 2021-22 की तुलना में ये कितना अधिक है? पचास हज़ार पंद्रह करोड़ रुपया अधिक है। अब बात करते हैं केंद्र का कुल खर्च। केंद्र का कुल खर्च है इकतालीस दशमलव नवासी लाख करोड़ रुपए। इस पॉइंट को यहाँ समझना ये बहुत जरूरी है। केंद्र का कुल खर्च है इकतालीस दशमलव नवासी लाख करोड़ रुपए। इसको मैं तो ये थोड़ा सा रफ करना पड़ेगा समझने के लिए आपको। इकतालीस दशमलव नवासी लाख करोड़ ये केंद्र सरकार खर्च कर रही है, ठीक है। और स्टेट को जो ट्रांसफर किया है वो नौ दशमलव चार आठ लाख करोड़। इसको थोड़ा जोड़िएगा, यानी कि इक्यावन दशमलव सैंतीस लाख करोड़ क्या हो रहा है ये? ये खर्च हो रहा है भाई, ये खर्च हो रहा है, यहाँ तो ये खर्च कर रहे हैं, ठीक है, और जो प्राप्त कर रही है सरकार वो इतना, थोड़ा समझिएगा, ये रहा, सरकार इतना यहाँ से प्राप्त कर रही है और ये खर्च कर रही है। कुल मिला के अगर हम इसमें से ये घटाएं तकरीबन 26 लाख करोड़ अब ये सरकार पे कर्जा हो गया है ना। अभी मैंने आपको बताया था कि भाई क्या बताया था मैंने यहाँ पे कि हमारा जो GDP है वो डाउन हो रही है। अब इस करो, इस कर्जे को, ये क्या हो गया, कर्जा किस पे हो गया, सरकार पे। अब सरकार क्या करेगी भाई, आपने खर्च भी, आपने रेवेन्यू जनरेट भी कर दिया, आपने रेवेन्यू जनरेट करने के बाद लगभग लगभग दस प्रतिशत, साढ़े नौ परसेंट आपने वापस कर दिया और लगभग लगभग इकतालीस लाख करोड़ रुपए आपने खर्च भी कर दिए। इकतालीस लाख तो ये हो गए, ये हो गया सेंट्रल के और ये हो गए आपके स्टेट के। और आपने कमाए थे कितने, ये सॉरी कमाने का मैंने अभी आपको दिखाई दिया था चौबीस दशमलव कुछ होता, यानी कि आपको जो भी मिला आपने उसका दुगना खर्च कर दिया। अब जब आप दुगना खर्च करोगे तो आप पे क्या हो जाएगा, कर्जा हो जाएगा। आप इस कर्जे को पाटने के लिए क्या करोगे, समझो ना, अब आप इस कर्जे को पाटने के लिए करोगे क्या, आप क्या करोगे, जो सरकार, जो सरकारी मशीनरी है, आप प्राइवेट तो आपने पहले कर दिया सब कुछ, ठीक है ना। अब जब आपने प्राइवेट सब कुछ कर दिया तो कुल मिला के प्राइवेट को तो आपने बेच दिया ना, प्राइवेट तो रहा ही नहीं आपके पास। तो अब आप क्या करोगे, क्या आप जो आपके पास, यानी कि आपने जो चीज़ बेच दी, बेच दी यानी कि सेल कर दी, आपने इसको मत, इसको ऐसे समझिएगा कि भाई मुझे करना तो कुछ है नहीं, जब मुझे कुछ करना नहीं था तो मेरे पास जो घर के सामान था, ये मान के चलिए मेरे पास ये था, इस बॉक्स को थोड़ा समझिएगा, ये रहा मेरे पास एक दो तीन चार, ये मान लिए चार रुपये थे मेरे पास या चार लाख रुपये थे। अब एक खर्चा किया मैंने, यहाँ ख़त्म कर दिया, दैट मीन्स ये बेच दिया किसी को, सेकंड पार्टी को, फिर ये भी बेच दिया, ये भी गया। अब समझिएगा ये मेरा चला गया, यानी कि ये सरकारी था आपका, सरकारी कंपनी जो प्रॉफिटेबल थी आपने उनको बेच दिया। अगर घाटे वाली कंपनी है चलो बेच दो, अच्छी बात है कि कंपनी से घाटा हो रहा था बेच दिया, <clears throat> कम से कम सरकार के ऊपर वित्तीय लेनदारी, वित्तीय देनदारी तो नहीं पड़ेगी ना, सरकार ने उससे रेवेन्यू तो ले लिया। आपने क्या कर रहे हो, जो प्रॉफिटेबल कंपनी है, प्रॉफिटेबल कंपनी है जो आपको रेवेन्यू जनरेट करके दे रही थी, अभी मैंने यहाँ नीचे बताया था, यानी कि जो राजस्व में आपको प्रॉफिट दे रही थी, है ना, आपको प्रॉफिट दे रही थी, चाहे वो पाँच परसेंट दे रही हो, चाहे दो परसेंट दे रही हो, चाहे वो दस परसेंट दे रही हो, जो जिसने कि आपसे कोई लोन नहीं लिया था या लोन था उनके पास था नहीं, उन, उनके पास अपनी सेल्फ जनरेट करके उन्होंने यहाँ पे अपने आप को ग्रोथ किया हुआ था। अब आपकी नज़र पड़ गई कि भैया इससे ये पैसे कमा रहा था, ठा के इसको बेच दिया। क्या हुआ, आपने सब कुछ बेच दिया। ये लो जी, आपने अपना घर का सब कुछ बेच दिया। अब आप सब कुछ बेच दोगे तो आप क्या करोगे, आप लोगे कर्जा। यहाँ पे आपने बेच दिया, अपना खर्चा चलाना है, करना कुछ नहीं है, इंप्रूवमेंट कुछ नहीं है, no improvement, no improvement, but क्या करना है आपको, खर्चा करना है। पब्लिक चाहे भाड़ में, आपको अपने आप को वो दिखाना है कि इंप्रूवमेंट दिखाना है। भाई कर्जा लोगे, आपने कर्जा लिया, कर्जे के लिए आप क्या करोगे, जो प्रॉफिटेबल कंपनी है उनको क्या कर दोगे आप, उनको आप सेल कर दोगे। अभी नई बात चल रही है, अभी नई कंपनी है बीपीसीएल, एक है तो बहुत साल पुरानी, बीपीसीएल को भी जैसे लास्ट थर्टी फोर कंपनियां बेच दी है ना, ऐसे ही इसको भी बेचने की प्रोसेस की जा रही है। अब प्रोसेस जैसे गुजरात में बेच दिया था, ऐसे यहाँ बेच देंगे। वहाँ पे इक्कीस हज़ार करोड़ का कर्जा था लगभग। अब ऐसे ही हमारे देश के ऊपर पहले कितना था, पचपन हज़ार करोड़ डॉलर का था कर्जा, और अब डेढ़ लाख करोड़, यानी कि इसको साला सिंपल थोड़ी समझिएगा कि 2014 में हमारे प्रति व्यक्ति जो कर्जा था वो पचपन हज़ार रुपये था। कितना था? पचपन हज़ार रुपये, और आज डेढ़ लाख रुपए प्रति व्यक्ति है। और भाई साहब जब आपके ऊपर कर्जा हो जाएगा, आप नई कंपनियां नहीं बनाओगे, रेवेन्यू जनरेट नहीं करोगे, नहीं ग्रोथ करोगे, तो भैया क्या करोगे आप? आप प्रॉफिटेबल कंपनी को बेच रहे हो। यही हो रहा है यहाँ पे। सरकार द्वारा प्रॉफिटेबल जो कंपनियां हैं वो बेची जा रही हैं। इसी के आधार पे हमारा जो है, अभी मैंने यहाँ पे दिखाया था खर्चा कितना था और कमाई कितनी थी, है ना। कमाई थी हमारी इतनी लगभग, कहाँ गया ये रहा, आपने खर्च कर दिया इतना, कमाई कितनी है इतनी, यानी कि आमदनी अठन्नी और खर्चा रुपया। इसी वजह से, इसी वजह से हमारे देश की जीडीपी गिरती जा रही है, महंगाई बढ़ती जा रही है और हमारे देश के ऊपर कर्जा भी बढ़ता जा रहा है, ठीक है।